गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Ravi Kumar, lecturer computer science department GPC Dungarpur. आज के इस वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे सी प्लस प्लस में FRIEND FUNCTION के बारे में। सी प्लस प्लस में हमने तीन एक्सेस स्पेसिफायर पढ़े हैं, पब्लिक, प्राइवेट और प्रोटेक्टेड। अब क्लास के बाहर का कोई फंक्शन है, उसको क्लास के किसी मेंबर फंक्शन को या डेटा मेंबर को एक्सेस करना है और उसको अगर हमने प्राइवेट बना दिया है या प्रोटेक्टेड बना दिया है तो हम उसको कैसे एक्सेस करेंगे बाहर। अगर हमने उसको पब्लिक बनाया है तब तो हम आसानी से कहीं भी उसको एक्सेस कर सकते हैं। अगर प्रोटेक्टेड बना दिया तो सिर्फ उसकी चाइल्ड क्लास के मेंबर फंक्शंस उसको एक्सेस कर सकते हैं, और प्राइवेट बना दिया तो उस क्लास के अलावा कोई भी उसको एक्सेस नहीं कर सकता। तो यहाँ पर FRIEND FUNCTION है, उसका एक बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि वो प्राइवेट जो मेंबर है उसको भी एक्सेस कर सकता है क्लास के बाहर। एक FRIEND FUNCTION होता है क्लास का, वो क्लास के बाहर डिफाइन किया जाता है, क्लास के बाहर डिफाइन किया जाता है, फिर भी उसके पास अधिकार रहता है कि वो क्लास के सारे प्राइवेट और प्रोटेक्टेड मेंबर्स को एक्सेस कर सकता है। मेंबर फंक्शन का प्रोटोटाइप है वो हम क्लास के अंदर लिखते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि FRIEND FUNCTION है वो क्लास का मेंबर फंक्शन हो गया, वो मेंबर फंक्शन नहीं होता है। FRIEND FUNCTION है वो एक फंक्शन हो सकता है, फंक्शन टेम्पलेट हो सकता है, मेंबर फंक्शन हो सकता है, क्लास या क्लास टेम्पलेट हो सकता है। उस केस में क्या होगा कि सारी जो क्लास होगी, अगर क्लास टेम्पलेट है तो सारे उसके मेंबर्स हैं वो फ्रेंड हो जाएँगे। किसी भी फंक्शन को अगर FRIEND FUNCTION बनाना है तो फंक्शन का जो प्रोटोटाइप होता है उससे पहले हम लिख देते हैं फ्रेंड। आइए इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर इस एग्जाम्पल में हमने एक क्लास बनाई है कैपिटल बी, उसमें एक वेरिएबल बनाया है विड्थ डबल टाइप का, फिर पब्लिक, अब विड्थ बनाए, विड्थ के ऊपर हमने कोई एक्सेस स्पेसिफायर नहीं लिखा है, इसका मतलब वो बाय डिफॉल्ट क्या है, प्राइवेट है। प्राइवेट का मतलब यह है कि उसको उस क्लास के अलावा कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता। फिर पब्लिक डबल लेंथ, लेंथ बना दी, विड्थ बना दी और लेंथ बना दी। फिर हमने एक प्रिंट विड्थ फंक्शन बनाया है, वॉइड उसका रिटर्न है, मतलब कुछ भी रिटर्न नहीं करेगा, और उसको हमने फ्रेंड बना दिया है। तो ये हमने सिर्फ प्रोटोटाइप लिखा है क्लास के अंदर, इसकी डेफिनेशन क्लास के बाहर रहेगी। वॉइड सेट विड्थ, ये सेट विड्थ है, एक मेंबर फंक्शन है क्लास बी का, और इसमें एक पैरामीटर ले रहे हैं डबल विड्थ।
क्लास है वो अपनी क्लोज हो गई। अगर हमें किसी क्लास को मेंबर, क्लास के सारे मेंबर फ़ंक्शंस है उसको अगर फ्रेंड बनाने हैं किसी दूसरी क्लास के, तो हम क्या करेंगे, उस क्लास के पहले अपन क्या लिख देंगे, फ्रेंड। जैसे अपन फ़ंक्शन को बना रहे हैं तो फ़ंक्शन को क्या कर रहे हैं यहाँ पर, क्लास के अंदर लिख दिया और उसके पहले फ्रेंड लिख दिया। वैसे अगर किसी पूरी क्लास को बनानी है तब अपन क्या करेंगे, क्लास ए की जो डेफिनेशन है उसके अंदर अपन लिख देंगे क्लास बी और उसके पहले लिख देंगे फ्रेंड। इससे क्या होगा, क्लास बी के सारे जो मेंबर फ़ंक्शंस हैं वो फ्रेंड फ़ंक्शन बन जाएँगे क्लास ए के। तो क्लास बी के सारे मेंबर फ़ंक्शंस हैं वो क्लास ए के सारे जो मेंबर्स, मेंबर फ़ंक्शंस हैं और डेटा मेंबर्स हैं उनको एक्सेस कर सकते हैं, चाहे वो प्राइवेट क्यों ना हो। तो इस तरह से हम पूरी क्लास के पूरे मेंबर फ़ंक्शंस को भी हम फ्रेंड बना सकते हैं। आइए एक प्रोग्राम बना के देखते हैं इसको। Hash include iostream using namespace std class B double width public friend void print width और इसमें एक ऑब्जेक्ट पास कर देंगे क्लास बी का। वॉइड सेट विड्थ, इसमें पैरामीटर पास करेंगे विड्थ डबल टाइप का। अब मेंबर फ़ंक्शन है उसकी डेफिनेशन हमने बाहर लिखी है, तो स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर यूज करके हम उसकी डेफिनेशन अपन बाहर लिख सकते हैं। तो वॉइड और बी क्लास का मेंबर फ़ंक्शन है बी, स्कोप रिजोल्यूशन और सेट विड्थ फ़ंक्शन का नाम है डबल विड्थ। इसको अपन डिक्लेयर करके छोड़ दिया था क्लास में और इसकी डेफिनेशन क्लास के बाहर लिख रहे हैं स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर यूज करके, और इसके अंदर विड्थ के अंदर अपने डब्ल्यू आई डी को असाइन कर दिया है। फिर है प्रिंट विड्थ। अब याद रखिए प्रिंट विड्थ है वो क्लास का मेंबर फ़ंक्शन नहीं है, वो बाहर का कोई फ़ंक्शन है, उसको हमने फ्रेंड फ़ंक्शन बनाया है क्लास के अंदर, तो उसकी डेफिनेशन तो ऑब्वियसली क्लास के बाहर ही रहेगी। तो void print width, B class का नाम और स्मॉल बी है वो ऑब्जेक्ट का नाम है। क्योंकि प्रिंट विड्थ क्या है, फ्रेंड फ़ंक्शन है क्लास बी का, तो ये क्या करेगा, डायरेक्टली एक्सेस कर लेगा मेंबर को उस क्लास के। इसलिए देखो C out width of B, B dot width and L, तो बी डॉट विड्थ करके वो डायरेक्टली जो विड्थ हमने बनाया था ये देखिए डबल विड्थ, डबल विड्थ के ऊपर कोई भी एक्सेस स्पेसिफाइड नहीं है, मतलब ये प्राइवेट है। तो प्राइवेट होने के बावजूद भी हम क्या कर रहे हैं, FRIEND FUNCTION की हेल्प से उस क्लास के बाहर इसको एक्सेस कर पा रहे हैं। तो ये एक बेनिफिट है FRIEND FUNCTION का, और यही एक तरह से नुकसान भी है। जो डेटा हाइडिंग अपन करते हैं, डेटा हाइडिंग नहीं हो पा रही है, FRIEND FUNCTION के थ्रू एक्सेस कर रहे हैं, तो दोनों चीज़ें हैं FRIEND FUNCTION से। ये मेन फंक्शन हो गया, उसमें बी क्लास का स्मॉल बी ऑब्जेक्ट बना दिया और सेट विड्थ है उसके अंदर 10.0 पास कर दिया। फिर FRIEND FUNCTION है उसे प्रिंट विड्थ की रिटर्न 0। तो कोड को कंपाइल और एग्जीक्यूट किया तो उसका आउटपुट आ गया 10। तो स्टूडेंट्स ये था FRIEND FUNCTION के बारे में। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है सी प्लस प्लस के अंदर। एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आ सकता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आ सकता है, इसलिए इसको बहुत अच्छे से तैयार करना है। Thank you.